इतिवृत्तों की रचना। पूर्व में जैसा आपको बताया गया है, जैसा पहले आपको बताया गया कि मुगल सम्राटों द्वारा ये जो इतिवृत्त तैयार किए गए थे, ये इतिवृत्त हमें तत्कालीन समाज, तत्कालीन शासन, तत्कालीन राजनीतिक व्यवस्था, प्रशासनिक व्यवस्था, इसके पुनर्निर्माण में हमें बहुत महत्वपूर्ण योगदान देते हैं, ये बड़े उल्लेखनीय हैं। ये जो रचनाएँ हैं, इस काल की इतिवृत्तियाँ, ये साम्राज्य और उसके दरबार पर काफ़ी प्रकाश डालती हैं, विस्तृत रूप से इनका वर्णन करती हैं। इतिवृत्तों के उद्देश्य की यदि हम बात करें तो मुख्य रूप से जो इतिहासकार हैं, उन लोगों ने इतिवृत्तों को लिखने के कुछ खास कारण बताए हैं कि आखिर क्यों लिखे जाते थे। पहला, कि इनका मुख्य उद्देश्य होता था कि साम्राज्य के अंतर्गत जो लोग आते हैं, उनके सामने एक अच्छे राजा की, एक अच्छे राज्य की छवि प्रस्तुत करना। तो इसलिए ये बड़े महत्वपूर्ण होते थे कि राजाओं के शासन के बारे में, राजाओं के आ, अपने प्रशासन के बारे में सामान्य जनता तक जानकारी देना और उन्हें एक प्रबुद्ध बनाना, उन्हें शासन के पक्ष में करना, ये एक उद्देश्य होता था। दूसरा, मुगल शासन का विरोध करने वालों को ये चेतावनी दे देना इन इतिवृत्तों के माध्यम से कि सामान्य के जो साम्राज्य की शक्ति के सामने उन सभी का विरोध निश्चित रूप से असफल रहेगा। अपनी लेखनी के द्वारा ये इतिवृत्त इतिहासकार, इतिवृत्त लिखने वाले रचनाकार, ये लोग ये बात बताने की कोशिश करते थे विरोधियों को कि संभल जाएँ, विरोध ना करें, विरोध करने की चेष्टा ही ना करें, क्योंकि विरोध आप लोगों का असफल होगा और कुचल दिया जाएगा। ये मैसेज देना भी इसका उद्देश्य होता था। और तीसरा उद्देश्य, भावी पीढ़ियों को शासन का विवरण उपलब्ध कराना, आने वाले लोगों को तत्कालीन शासन के बारे में, तत्कालीन शासन व्यवस्था के बारे में, तत्कालीन शासकों के बारे में विवरण उपलब्ध कराने के उद्देश्य से भी ये इतिवृत्त लिखे जाते रहे होंगे। इनके आखिर विषय क्या थे? उद्देश्यों को जानने के बाद इसमें मूल रूप से क्या रहता था?
क्योंकि पहला बिंदु जो मैंने बताया कि ये शासकों के संरक्षण में, शासकों के प्रशासन की प्रशंसा में लिखे जाते थे, इसलिए स्वाभाविक रूप से शासक पर केंद्रित घटनाएँ, शासक का परिवार, शासक का दरबार और अभिजात वर्ग के लोग युद्ध और प्रशासनिक व्यवस्थाएँ, ये इन इतिवृत्तों के मुख्य रूप से केंद्रीय विषय हुआ करते थे। यानी शासक और उसका प्रशासन, इस पर यह केंद्रित रहती थी। अकबर, शाहजहां और औरंगज़ेब की जीवन कथाएँ, जिन पर लिखा गया है अकबर नामा शाहजहां नामा और हाँ आलमगीर नामा। औरंगज़ेब को आलमगीर कहते थे। तो ये जो शीर्षक ही दिए गए हैं, इसी से स्पष्ट होता है कि इनके लोगों की नज़र में बादशाह का इतिहास ही साम्राज्य का इतिहास है, बादशाह का इतिहास ही दरबार का इतिहास है, और बादशाह का इतिहास लिखना मतलब बादशाह की प्रशंसा में ही, बादशाह के निर्देशन में ही लिखना है। तो कुल मिलाकर तत्कालीन बादशाहों के इतिहास को इसमें केंद्रित स्थान दिया गया है। तुर्की से फारसी की ओर, अर्थात तुर्की भाषा से कैसे मुगल फारसी भाषा की ओर बढ़े, फारसी में उन्होंने रचनाएँ ज़्यादा की बजाय तुर्की के। यदि हम इसकी बात करें तो अधिकतर इतिवृत्ति, बल्कि लगभग सभी वृत्तिवृत्ति फारसी में लिखे गए। हालाँकि उनकी भाषा, मुगल लोगों की मातृभाषा जो थी वो तुर्की थी, लेकिन फारसी को अकबर ने राज दरबार की भाषा घोषित किया। और ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण कदम था, बहुत ही एक एक दूरदर्शी कदम था कि उसने एक राज दरबार की भाषा घोषित की। वास्तव में इस काल में जितने भी ग्रंथ लिखे गए, जितनी भी इतिवृत्तियाँ लिखी गईं, उसमें बाबर ही अकेला ऐसा है जिसने तुर्की भाषा में अपनी बयां लिखी है, लेकिन बाकी सब फारसी में है। और फारसी राज दरबार की भाषा बनने के बाद ये कहा जा सकता है कि शुरू में फारसी जो थी वो शाही परिवार की भाषा थी, फारसी जो थी वो दरबार की भाषा थी आ, फारसी जो थी वो आ, एक प्रशासन की भाषा थी। लेकिन समय के साथ साथ फारसी की गहराई, फारसी की जड़ें फैलती गईं। यदि फारसी राज दरबार की भाषा बनी और सारे कार्य फारसी भाषा में किए जाने लगे तो यह आवश्यक हो गया था कि उस समय के लेखाकार, लिपिक और अन्य लोग भी इस भाषा को की ना केवल जानकारी रखें बल्कि इस भाषा में पारंगत हों, तभी तो वे तत्कालीन प्रशासन में कार्य कर सकते थे। तो हम कह सकते हैं कि फारसी भाषा उस समय एक सबसे महत्वपूर्ण भाषा बन चली थी। जहाँ तक क्षेत्रीय राज दरबारों की बात करें, क्योंकि जैसा मैंने बताया कि बहुत बड़ा साम्राज्य था, तो क्षेत्रीय प्रभाव क्षेत्रीय दरबार में तो रहते ही था, तो उन क्षेत्रीय राज दरबारों में भी फारसी भाषा का प्रभाव पड़ने लगा था। यहाँ तक कि जो ऐसी भाषाएँ जैसे मराठी, तमिल और साथ ही साथ राजस्थानी, इन भाषाओं में जो शासकीय कार्य होते थे उन क्षेत्रों में, उन कार्यों में भी ऐसा देखा गया कि फारसी के मुहावरे या फारसी भाषा के कुछ शब्द, फारसी लेखन की कुछ बातें उस पर स्पष्ट इन भाषाओं में भी स्पष्ट परिलक्षित होने लगी। फारसी शब्दावली भी धीरे धीरे इन राजस्थानी, मराठी और तमिल भाषा में अपना स्थान पाने लगी और एक इस बात का भी ये परिचायक है कि कैसे ये सब एक व्यापक सहयोग का उदाहरण बन सकते हैं। किस तरीके से फारसी ने सहयोग की भावना, एक दूसरे को बेहतर समझने की भावना को भी प्रेरित किया। किसी न किसी रूप में फारसी अब सब जगह पहुँच चुकी थी और ऐसा लग रहा था कि वह राज की दरबार की भाषा से निकलकर अब वो अंदरूनी इलाकों में जाने लगी है, क्योंकि जो निम्न स्तर के नीचे श्रेणी के जो प्रशासन में कार्य करने वाले लिपिक आदि लोग थे, उन्हें फारसी जानना जरूरी हो गया था, फारसी समझना आवश्यक हो गया था।
हमें ये ख्याल रखना चाहिए कि, कि जिस काल की हम बात कर रहे हैं, उस काल में फारसी का भी भारतीकरण होने लगा था। मैंने फारसी भाषा जो थी, वो भी भारतीकरण की ओर हो रही थी और इसके बाद साथ ही साथ इसका एक कारण ये भी रहा होगा कि सोलहवीं, सत्रहवीं शताब्दी में फारसी का प्रयोग करने वाले लोग उपमहाद्वीप के भिन्न भिन्न क्षेत्रों से भारत आए थे, ये अलग अलग जगह से पहुँचे थे। और इसलिए पूरी संभावना है कि फारसी का भारतीकरण एक उस समय की नैसर्गिक प्रक्रिया बन चुकी थी। इनके द्वारा अन्य भारतीय भाषाओं का भी प्रयोग किया जाने लगा। फलस्वरूप फारसी भाषा में हम देखते हैं कि कई स्थानीय मुहावरे, स्थानीय शब्द, लोकोक्तियाँ इनको स्थान मिल गया। और इनका प्रवेश होने से भारतीकरण की जो प्रक्रिया थी फारसी की, वह सरल होती चली गई। फारसी और हिंदी के एक दूसरे से संपर्क से एक नई भाषा का जन्म हुआ, जिसे हम उर्दू कहते हैं। तो इस प्रकार उर्दू, फारसी और हिंदी भाषा के एक दूसरे से परस्पर लंबे समय तक के संबंधों का परिणाम है। अकबर के काल में इस भाषा का खास विकास हुआ। आईन अकबरी के अनुसार तो अकबर के राज दरबार में उच्च कोटि के टोटल उनसठ कवि थे 59 जिनमें से 50 ने फारसी भाषा में काफ़ी लिखा था। यानी मूल रूप से अकबर के काल में भी फारसी भाषा में लिखने वाले लोगों की संख्या बहुत थी। गिजाली राज दरबार का पहला राजकवि था, जो स्वयं फारसी भाषा का कवि था। 1572 में, यानी अकबर के शासन के कुछ साल बाद ही गिजाली की मृत्यु हो गई और फैजी को राजकवि बनाया गया। अकबर के काल में फारसी गद्य के क्षेत्र में बहुत सारे ग्रंथ लिखे गए, बहुत सारी पुस्तकें लिखी गई और ये सब फारसी में थी। और इसी में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध ग्रंथ तो है जो आपको मालूम है और मैंने पहले ज़िक्र किया है, अकबरनामा, जिसको लिखा अबुल फजल ने, जिसके कई भाग हैं, जिसका एक भाग कहलाता है आईने अकबरी।
सम्राट अकबर ने देश भर के अपने साम्राज्य के बुद्धिजीवियों को, प्रबुद्ध वर्ग के लोगों को समझदार लोगों को, उनके लिए एक साहित्यिक मंच प्रदान करने का, साहित्यिक मंच बनाने का एक बीड़ा उठाया और साथ ही हिंदू मुस्लिम एकता, हिंदू और मुसलमानों में सामंजस्य बैठाने के लिए भी उसने ये आवश्यक समझा कि आ, एक अनुवाद विभाग बनाया जाए। तो साहित्य को बढ़ाना, उसको बढ़ावा देना और हिंदुओं और मुसलमानों जिनकी दो मुख्य भाषाएँ उस समय प्रचलित थी, हिंदी और फारसी और संस्कृत, इनके बीच में बेहतर तालमेल बैठाना, एक दूसरे को बेहतर समझना, तो उसके लिए अकबर ने भी, अकबर ने एक बहुत बढ़िया काम किया और वह था अनुवाद अनुवाद विभाग की स्थापना करना। अनुवाद विभाग में उसने अरबी, संस्कृत, फारसी, तुर्की और अन्य भाषाओं के जो प्रसिद्ध ग्रंथ थे उनका अनुवाद कराया और इनको फारसी में विशेषकर इन सब का अनुवाद किया, क्योंकि फारसी राजकीय भाषा तो थी ही और साथ ही साथ ये भी ज़रूरी हो गया था कि जो शासन में जो कार्यरत लोग हैं वे फारसी में कार्य करने के लिए उनकी ज़रूरी था कि अन्य भाषाओं में प्रचलित जो प्रशासन संबंधी बातें हैं वे फारसी में अनुवादित हो जाएँ, ताकि प्रशासन जो है वो स्वयं में एक सुचारू रूप से चलता रहे। इसी विभाग के संरक्षण में मुकम्मल खान ने ज्योतिष का बहुत प्रसिद्ध ग्रंथ तजक और पाइंदा खान और अब्दुल रहीम खान खाना ने तुजुक ए बाबरी का फारसी में अनुवाद किया। नकीब खान, शेख सुल्तान, अब्दुल कादिर बदायूनी, इन लोगों ने रामायण और महाभारत का फारसी में अनुवाद किया। महाभारत के फारसी अनुवाद का नाम इन्होंने रज़्मनामा रखा, यानी युद्धों की पुस्तक। कई अनेक अन्य जो संस्कृत ग्रंथों का भी फारसी में अनुवाद हुआ। स्वयं अबुल फजल ने तो पंचतंत्र का अनवर ए साहिली के नाम से फारसी में अनुवाद किया। अकबरनामा जैसे मुगल ऐतिहासिक इतिवृत्त भी फारसी में अनुवादित थे, फारसी में लिखे गए थे। अकबर के शासनकाल में फारसी प्रकाश नामक प्रथम फारसी संस्कृत शब्दकोश का संकलन हुआ, शब्दकोश का निर्माण हुआ। अकबर महान के जो बाद आए, जो उसके उत्तराधिकारी हुए, इनके काल में भी फारसी में काफ़ी ग्रंथ लिखे गए, काफ़ी पुस्तकें लिखी गई। मुगल सम्राट जहांगीर, वो तो माना जाता है कि स्वयं फारसी का एक महान विद्वान था। और ये बात साबित भी होती है क्योंकि जहांगीर ने खुद तुजुके जहांगीरी नाम से आत्मकथा लिखनी प्रारंभ की, जिसे मोहम्मद हादी ने पूरा किया। शाहजहां का जो छोटा पुत्र था दारा शिकोह, उसने भी फारसी में अनेक ग्रंथ लिखे और सबसे महत्वपूर्ण रचना जो उसकी थी उसका नाम है मज्म उल बहरीन, दारा शिकोह के द्वारा रचित पुस्तक।
पांडुलिपियों की रचना। पांडुलिपि यानी हस्तलिखित पुस्तक, हस्तलिखित पन्ने, उन्हें पांडुलिपि कहते हैं। पांडुलिपियों की रचना के बारे में हमने जितना अभी पढ़ा है, उससे ये बात तो सिद्ध होती है कि मुगल काल में विभिन्न शासकों, विभिन्न सम्राटों के काल में पांडुलिपियों का निर्माण, उनकी रचना का एक बहुत अहम हिस्सा थी। शायद इसी मकसद से एक शाही किताब खाने की स्थापना की गई थी, शाही किताब खाना, जहाँ पर सभी तरह की पांडुलिपियाँ, सभी भाषाओं की भरसक जितनी हो सके वो पांडुलिपियों का वहाँ संकलन था, वहाँ संग्रह था। और जैसा कहा, ये निश्चित रूप से हस्तलिखित होती थी। इन हस्तलिखित पांडु पांडुलिपियों के आधार पर उनके अनुवाद से पुनः फारसी भाषा की पांडुलिपियाँ यहाँ पे अनुवादित होती थीं, यानी पांडुलिपियों की रचना भी यही होती थी। तो इस प्रकार ये जो किताब खाना जो था वो एक महत्वपूर्ण हिस्सा हुआ करता था किसी राजा के दरबार में। इतिहासकारों की इतिवृत्त और जितने ग्रंथ थे, अप्रत्यक्ष रूप से इसमें कई लोगों का योगदान रहा होगा। एक जब पांडुलिपि बनती है तो उसको कंसीव करना, उस योजना को सोचना कि ये किस चीज़ की पांडुलिपि होगी। यहाँ से यदि हम बात करें तो कुछ प्रबुद्ध वर्ग के लोग रहे होंगे जो निश्चित रूप से अपने विचारों को लेखनी के रूप में लिखते होंगे।
उसके बाद ही उसके पन्ने तैयार करने के लिए कुछ लोग लगे रहते होंगे, क्योंकि पांडुलिपियों के जो पन्ने होते हैं या होते थे, वो एक विशिष्ट तरीके से बनाए जाते थे, विशिष्ट तरीके से तैयार होते थे। तो कागज़ बनाने वाले लोग, उनका भी सहयोग अपरिहार्य रहा होगा और वे लोग भी निश्चित रूप से बहुत कुशल, पारंगत रहे होंगे अपने कार्य में। इसके साथ ही सुलेखक, जिनका कार्य था अच्छी लेखनी में, सुगठित लेखनी में विचारों को लिखना, दिए गए विचारों को लिखना। तो इस प्रकार सुलेखकों का भी बहुत अहम योगदान इस कार्य में हुआ करता था और पांडुलिपियों में इनकी कलम एक बहुत आवश्यक अंग थी। इनका काम अपने स्वयं विचार तो लिखना नहीं था, सो यह बात आवश्यक थी कि उन्हें नकल उतारनी होती थी। राजाओं द्वारा या विभिन्न दस्तावेजों में दिए गए आदेश या अन्य जो फरमान वगैरह हुआ करते थे, इनकी नकल उतारना यह भी स्वयं में एक बहुत महत्वपूर्ण कला है। तो इस प्रकार इन सुलेखकों का, इन लेखों का पाठों को ठीक तरीके से लिखना यह भी एक बहुत अहम कार्य हुआ करता था। अब आते हैं हम चित्रकारों पर। चित्रकार संभवतः पांडुलिपि लेखन के सबसे महत्वपूर्ण अंग रहे होंगे, क्योंकि इसको तैयार करने में चित्रकारों को, जिल्द चित्रकारों को बड़ी मशक्कत करनी पड़ती थी। यदि हम बात करें कि जो नकल तैयार करने के बाद जो पन्ने हुआ करते थे उनको चमकाना पड़ता था, तो चमकाने के लिए भी एक अलग तरीके के कौशल की आवश्यकता होती थी और जो लोग इस कार्य में दक्ष थे उन्हें पोस्टकार कहते थे, जिनका कार्य होता था पन्नों को चमकाना, उसमें जो भी दर्जित है वे चमकते हुए दिखें। तो ये पोस्टकारों का भी एक बहुत अहम योगदान हुआ करता था। साथ ही जिल्दकार, जिल्दकार उस पूरी सारी जो हस्तलिखित पन्ने थे उनको संलग्न कर उसके जिल्द को, उसके कलेवर को, उसके मुख पृष्ठ को एक सुसज्जित तरीका देना, सुसज्जित लुक देना, ये इनका जिल्दकारों का काम हुआ करता था। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि इसमें, इस पांडुलिपियों की रचना में अनेक श्रेणियों का, अनेक तरह के लोगों का योगदान हुआ करता था।
पांडुलिपियाँ तैयार करने वालों को अलग अलग पदवियाँ दी जाती थी। जैसे शीरी कलम या जर्री कलम, इस नाम से उनको सम्मानित किया जाता था। उन्हें साथ ही पुरस्कार भी देते थे। समाज में भी उन्हें बहुत ऊँची प्रतिष्ठा मिली होती थी, क्योंकि आखिर वे लोग पांडुलिपियाँ लिख रहे हैं। साथ ही कागज़ बनाने वाले और जिल्द साज जो इस पांडुलिपि रचना की धुरी होते थे, वे एक तरीके से गुमनाम ही रहते थे। निश्चित रूप से गुमनाम ही थे, क्योंकि इनके बारे में कोई विशेष चर्चा नहीं है। लिखने के लिए पाँच से दस मिलीमीटर की सरकंडे की नोक वाली कलम का उपयोग किया जाता था। इसे स्याही में डुबोकर लिखा जाता था और कश्मीर के मोहम्मद हुसैन जिनकी 1605 में मृत्यु हुई, बहुत कम उम्र में, उनको, उनके बहुत सुंदर लेखन के लिए जरीन कलम यानी सोने की कलम की उपाधि दी गई थी। तत्कालीन समाज में या तत्कालीन पांडुलिपि लेखन में आठ तरह की लेखन शैलियाँ चलती थी। आठ तरह की लेखन शैली का अर्थ वही है, जैसे कि आज के कंप्यूटर में हम बात करते हैं तो फॉन्ट अलग अलग स्टाइल तो आठ तरह की स्टाइलें चलती थी जिसमें अकबर को नस्तलीक शैली सबसे ज़्यादा पसंद थी। तो उस शैली का क्या नाम था? नस्तलीक शैली।